कहानी की सुरुआत होती है बिली नाम के एक विजल से जो अपने बेश्ट फ्रेंज सोकरटीज नाम के एक लाइन के साथ मस्ती कर रहा होता है तब उसे वहाँ हाइना पूप मिलता है जिसे वह एक छड़ी की मदद से गोल्फ की तरह खेलने लगता है तब ही वहाँ उसकी वा 12 साल क्या हुआ यहां से सीन सिफ्ट होती है और हम चाल्स नाम के एक चिकेन को दिखते हैं जिसे कुछी देर में उसका सर्फ डिनर में बदलने वाला होता है पर वो किसी तरह से अपने आपको छोड़ा कर वहां से भाग जाता है वो उसकी से बाहर कूद कर एक छोटे से बो आगरेटरी बर्ट से उन्हें पता चला है कि यहां से कुछ दूर सेवैना नाम का एक जगा है जहां भी तक इंसानों के कदम नहीं पड़े हैं चाल्स न सबसे कहता है कि वो उन सब को उस जगा तक ले जाने में उनकी मदद करेगा इधर सेवैना के क्यूइन सबसे कह रही ह होती है कि उनके पास खाने का स्टॉक्स भी खतम हो रहा है और पानी के छोटे छोटे तालाब भी लगबग सूख चुके हैं और अगर ऐसे ही हालात रहे तो उन्हें सर्वाइब करना मुस्किल हो जाएगा चाल्स और उसके टीम भी सैवैना की खोज करते हुए उसके बहु भने लगता है जब उसके राइनो और बफैलो की नजर पढ़ती है तो वो गुस्से से उसे घूरते हैं इधर बिली का बेटा जूनियर अपने दोस्तों के सामने अपने डैड की बहुत तारीफ कर रहा था तब ही वो सब देखते हैं कि बिली पानी को लेकर भागता हुआ और उसके पीछे बफैलो का एक ग्रूप पढ़ा हुआ है जूनियर खुस हो जाता है कि उसके डैड इतने मुसीबतों का सामना करते हुए वे उसके लिए पानी लेकर आ रहे हैं पर उन बफैलो की वज़ा से बिली का सारा पानी बैज जाता है जूनियर के दोस्त उसका मज पर वो कहता है कि उसे किसी से बात नहीं करनी उसे अकेला छोड़ दे बिली अपने दोस्त सोकराटीज के पास जाता है और कहता है कि उसके साथ पानी की तलास में जाना होगा क्योंकि उसकी फैमिली को पानी की जरूरत है और उसे अपने बेटे जूनियर को भी दिखाना है कि वो एक लूजर नहीं है सुक्राटीज उसे कहता है कि वो कहीं नहीं जाने वाला है क्योंकि वो यहां बहुत खुश है बिली अकेले ही जाने लगता है सुक्राटीज उससे बताता है कि जब तुम रिफर बेट को फॉलो करते हुए आगे बढ़ोगे तब तुम्हें वैली अब देट को पार करना होगा यह सुनकर बिली बहुत डर जाता है वो उससे पूचता है कि यह वैली अब देट क्या है सुक्राटीज उससे कहता है कि बहुत साल पहले वो उस वैली में गया था वहां बहुत ही खतरनाक जानवर रहता है जो वहाँ आने वाले को जिन्दा नहीं छोड़ता वो कहता है कि उसे अपनी जान की परवा है इसलिए वो उसके साथ नहीं आ सकता कुछ दिर बाद सोक्रडिज देखता है कि बिली अकेला ही चला गया है बिली अपनी तलास में आगे बढ़ने लगता है और कुछ दिर बाद वो वैली के गेट के पास पहुँच जाता है वहाँ उसे कुछ वल्चर्स मिलते हैं जो वैली में जाने से पहले उसे वार्न करते हैं पर फिर भी बिली हिम्मत करके वैली के अंदर चला जाता है वो जगह उसे बहुत डरावना लग रहा होता है तभी कुछ दिरबाद उसे कुछ डरावनी आवाज सुनाई देती है वो पीछे देखता है तो खुस हो जाता है क्योंकि सुकरटीस था वहाँ पे उसका डर भी अब बहुत कम हो जाता है वो लोग जल्दी से भाग कर उस वैली को पार करने लगते हैं पर कुछ दिरबाद ही बिली को वहाँ एक बड़ा सा काला तेंदुआ दिखाए देता है जो उसकी तरह बढ़ रहा होता है पर अचानक से वो देखता है कि तेंदुआ डर से भागने लगा है वो कुछ समझ नहीं पाता है तभी वो अपने पीछे देखता है वहाँ बड़ा सा एक पोलर भीया था जिसकी डर की वज़ा से वो तेंदुआ भागा था सोकरटीस भी वहाँ आ जाता है वो लोग वहाँ चाल से और उसकी बाकी टीम से मिलते हैं रात को वो सब वहीं आराम करते हैं वहाँ सोकरटीस बिली को बताता है कि कई साल पहले वो अपने भाई के साथ इस वैली में आया था पर अचानक से किसी ने उसके भाई को मार दिया उसने उस दिन वहाँ एक अलग क्रियेचर को दिखा जिसे इंसान कहते हैं सुबह चाल सब को उठाता है, वो बियर उनसे कहता है कि अब वो और कहीं नहीं जा सकता, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ठक चुका है, चाल सब ने दो एनिमल टॉबी और अस्माइली को बिली के साथ पानी ढूनने के लिए भेजता है, और वो उन दोनों टर्टल के साथ बि पर जाते हैं, वहाँ वो देखते हैं कि नदी का सारा पानी यहाँ पे किसी ने कैद करके रखा हुआ है, वही डैम के पास एक इडन पाराडाइस नाम का होटेल था, जहां आज बहुत से देश के लोग क्लाइमिट चेंज की मीटिंग अटेंड करने के लिए आने वाले थे उस होटेल का मालिक वहाँ आये हुए डेलिगेट्स को अपने होटेल में अपना पालतो मंकी टोटो से उनका वेलकम कराता है, इधर एक वाटर बोट के सारे वो चारो एनिमल होटल तक पहुंच जाते हैं, वो सब होटल के अंदर जाकर मस्ती करने लगते हैं, बिली और सोक बचने के लिए वहाँ के पूल में गिर जाता है, पर वो हंटर वहाँ का एजिक्सन बटन दबा देता है, जिससे बिली डैम के पाइप से होते हुए बाहर गिर जाता है, पर वहाँ उसे टोटो बचा लेता है, टोटो उनसा भी एनिमल को हंटर से बचाने के लिए उस होट पानी के लिए पानी लेकर जाना है। वो अंटर जल्दी से फ्लाट गेट को बंद करता है और उन सब को माने के लिए अपनी जीप लेकर उनके पास पहुंचता है वो सब भागने लगते हैं वो अपनी जीप से उनका पीछा कर रहा होता है पर चाल्स उन दोनों टर्टल की मदद से उसकी जीप को पलड देता है को यहाँ बुला कर इस डैम को तोड़ देना चाहिए वो सब वापस से सहवेना जाते हैं और सारे एनिमल्स को इकठा करके बताते हैं कि कैसे इंसानों ने उसके जंगल में आने वाले पानी को डैम में कैद करके रखा हुआ है और अगर अभी उन्होंने कुछ नहीं किया तो वो लोग बहुत जल्द खत्म हो जाएंगे और अगले दिन हम बहुत से जानवरों के जंड को डैम की तरफ बढ़ते हुए देखते हैं पर उनके साथ बैफैलों और रायनों का गुरूप नहीं था क्योंकि वो उनका साथ देने से मना कर देते हैं वो सारे अनिमल डैम के करीब पहुँच चुके थे तब ही वो हंटर एक प्लेन में बैट कर वहां आता है वो उन पर एक मिसाइल दागने वाला होता है पर तब ही वो देखता है कि उसके पीछे टोटो है वो उसे मानने लगता है और गलती से बटन दबने की वज़े से वो मिसाल वहां के डैम के पाइप के अंदर चली जाती है पर वो फटती नहीं है टोटो किसी तरह उस प्लेन को लैंड करवाता है उस होटेल के मालिक का बेटा माया सोक्राटीज को उसके पिंजरे से आजात कर देता है और यदर चाल्स अपने एनिमल्स को डैम पे अटेक करने को कहता है सब अपनी पूरी ताकत के साथ डैम को तोडने की कोसे इस करने लगते है तब ही वो देखते है कि बफैलो और रैनो के टीम उनकी मदद के लिए आई है वो सारे उस डैम को तोडने लगते है डैम अब थोड़ा सा हिलने लगा था पर यतना काफी नहीं था तब ही बिली को वहाँ एक हाइना पूप दिखाई देता है वो तुरंत एक लगडिक के डंडे से उसे गोल्फ की तरह ही सौट मारता है और वो सीधा जाकर के डैम के होल में उस मिसाइल को लगती है और वो फट जाती है डैम अब तूटने लगता है उसमें से पानी के फुआरे आने लगती है और फाइनली पूरा डैम टूट जाता है सारे जानवर उसमें बहकर जंगल की तरफ जाने लगते है सोकरेटीस भी बिली के पास आ चुका था और उस दिन के बाद सैवेना में कभी पानी की कमी नहीं हुई सारे जानवर वाँ खुसी खुसी रहने लगे माया और उसके डैड भी ये देख कर खुस थे और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज डू लाइक और शेयर दे वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो माँ चैनल और प्रेस बेल आइकन